नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, जोड़ों के दर्द से आजकल बहुत सारे लोग पीड़ित रहते हैं, जिसका जिम्मेदार है हमारा आजकल का खान पान, फास्ट फूड का सेवन, रूटीन का सही न होना यानी कि दैनिक रूटीन का बिगड़ना और खास करके खान पान से रिलेटेड और हमारी उठने बैठने की आदतें भी कई बार इसमें शामिल होती हैं और हमारा वर्क भी शामिल होता है। तो आइए जानते हैं कि जोड़ों के दर्द से आप कैसे छुटकारा पा सकते हैं होममेड रेमेडीज़ के द्वारा। शरीर के जोड़ों में दर्द होना गठिया यानी संधिवात रोग का लक्षण है। गठिया के अलावा चोट, मोच और पुरानी सूजन के लिए जायफल और सरसों के तेल मिला करके मालिश कीजिए। इसके मालिश करने से आपको आराम मिलेगा। इसकी मालिश करने से शरीर में गर्मी आती है, चुस्ती फुर्ती आती है और पसीने के रूप में विकार निकल जाते हैं। इसके साथ साथ जब आप मालिश करते हैं तो ब्लड सर्कुलेशन भी सही हो जाता है। इसके अलावा जैतून के तेल में कम वसा और बहुत सारा एंटीऑक्सीडेंट होता है जो कि हड्डियों तथा दिल के लिए बहुत अच्छा होता है। इसलिए आप जैतून के तेल से भी मालिश करें, आपको लाभ होगा। एक रिसर्च के अनुसार विटामिन सी का सेवन करने से हड्डियां कमज़ोर नहीं होती हैं। वहीं हड्डियों की कमजोरी की वजह से ही जोड़ों में दर्द होता है, इसलिए रोजाना संतरे का जूस जरूर पिएं, आपके जोड़ों के दर्द में आपको राहत मिलेगी। इसके अलावा बादाम, काजू, अखरोट के बीज में ओमेगा थ्री फैटी एसिड तथा एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है जो सूजन को कम करके दर्द को दूर करता है। इसलिए अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें इसे। और अगर आप जब स्वस्थ होते हैं तभी इसके बचने के लिए आप प्रिकॉशंस अपनाएं तो सबसे ज़्यादा बेहतर होता है। उचित मात्रा में पानी पिएं, उचित मात्रा में नींद लें, अपने उठने बैठने के सही तरीके को बनाए रखें, नियमित एक्सरसाइज करते रहें। ये ध्यान रखें कभी बीच में छूट जाए वो बात अलग है, लेकिन कोशिश करें कि आप नियमित रूप से व्यायाम करें ताकि आपके शरीर का ब्लड सर्कुलेशन सही रहे, आपका डाइजेशन सही रहे, क्योंकि वो आप वर्कआउट करते हैं तो ही आपका डाइजेशन भी सही रहता है। तो ये सब बहुत ज़रूरी होता है। जैसे छोटे-छोटे कामों के लिए आप रिक्शा वगैरह का बहुत ज़्यादा सेवन ना करें, या ऑफिस में या फिर कहीं भी आप बहुत ज़्यादा देर तक एक ही पोजीशन में ना बैठे रहें। बॉडी को स्ट्रेच कर लें कुछ देर बाद, आधे से एक घंटे के बाद आप बॉडी स्ट्रेचिंग ज़रूर कर लें। और मॉर्निंग में खास करके बॉडी स्ट्रेचिंग बहुत ज़रूरी होती है। अगर आप इन चीज़ों का ख्याल रखते हैं तो जोड़ों के दर्द से आप बचे रहेंगे। तो दोस्तों ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में जुड़ेंगे आप सभी से एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।